आज हम बात करते हैं पौदों के लिए मिट्टी कैसे तयार करें मिट्टी तयार करने के लिए पॉटिंग मिक्स बनाने के लिए सबसे पहले हमें मिट्टी की जरुवत पड़ती है इसे हम garden style कहते हैं यह हम किसी भी खॉलिप्लाट से ले सकते हैं किसी भी पार्क ले सकते हैं तो इसमें हम 50% garden style डालते हैं Green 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 की ग्रोथ को स्ट्यूमिलेट करता है और फ्लाबरिंग को प्रमोट करता है इसमें अब हम 10 परसेंड को कोपीट मिला देते हैं कोपीट क्या है यह एक नार्यल का पुरादा है आउटर हसकाप दा कोकुनट है मार्केट में यह विरिक्स के फ़र्म में मिलता है आप इसको किसी भी नर्सरी की सौप से या ओनलाइन सौपिंग से मंगा सकते हैं जब भी आपको इसके इसके इस्तिमाल करना होता है आप 6 गंटे पहले इसे पाने में विगो दीजेगा जब इसके फाइबर्स फूल जाते है जिससे पौदे सुखने में पाते हैं और यह एरियेशन को अच्छा कर देता है अगर आपके बास दे कोकोनेट ब्रिक्स अबेलेबल नहीं है या आप नहीं मगा सकते हैं तो आप सिंपिल कोकोनेट के फाइबर्स किसी मंदिर से या ठेले बाले से ले दीजेगा और इनको हातों सेडीरे अला कर दीजिएगा जिसी चूटा कर सकते हैं अपना कर दीतों इसको मिक्सी से भी चलाते हैं बट यसे मिक्सी से हिराब घाए-पकल्यबले एं ह मिला नहीं हो प्लास्टिक मेंलियेय नहीं नशे छोक् cils 10 ए टाल दिया है अगर आपकर यह आपके अप लभ् सबसे पहले जो लेयर डालती हैं वो सूखी पत्ति हो की लेयर डाल देते हैं इसके उपर उपर जो ऑगनिक मेटर प्रोवाइट करती हैं फिर आमने जो पर्टिंग मिक्स अपना तयार करा है उसको इसमें मिक्स करके अच्छी तरह से मिक्स करके इस बाल्टी में हम भर देते हैं आपके बस कोई सुकी उकी पतियां है बो भी आप इसमें डाल सकते हैं इस तरह से आप अपनी बाल्टी को भर लीजेगा पूरा उपर तक मिर्टी भर लीजेगा और आपका मुगम्दा त मेंने सब्सक्रेट से लगाए है यह मोली के पौदे मैंने मोली के सीट से लगाए हैं, बीस दिन पहले ही लगाए थे, अब इसमें थोड़े से छोटे-छोटे मोली के पौदे आना सुरू हो गए है, यह मेरा एक निभू का प्लांट है, दूसरा, यह दो कुवंबर के प्लांट मैंने 20 इंच के पौट में देते हुए, पीछे ऊपर डोरी बंदी है, यह मेरा अमरूत का प्लांट है, इसे मैंने ग्राप्टिट प्लांट को नर्सरी से लिया था, देखिए इसका अपडेट के रहता है बाद में, यह भी कुकंबर का प्लांट है, इसको पीछे सपोर्ट एक बड़ा प्लांट था, तो मैंने उसको सपोर्ट देने के लिए, उसके उपर इसकी बेल को सपोर्ट दे दिया है, इसमें फ्लाबर भी आना स्टार्ट हो गए है, यह काफी अच्छी तरह से बढ़डा है, यह अनमेंटल चिली है, इसकी यह अमेरिकन बेराइटी होती है, छुटी-छुटी चिली इसमें आती है, करीपता तो सभी के घरों में होना चाहिए, यह एक मैडिशनल प्लांट है, इसमें एंटी-ओक्सिडेंट होता है, यह वेट लूज करने में हेल्प करता है, और हमारी ब्लेड सुकर को भी कंट्रोल करता है, अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है, तो आप इसे लाइक कर लिजेगा, थैंक्स फर बॉचिंग